Hi, this is N H Green from Green English. आज हम 26 ऐसे VEGETABLES के नाम जानेंगे जिनके नाम काफ़ी रेयर होते हैं और English में काफ़ी मुश्किल से मिलते हैं। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। यह सब्जी जिसे हम तोरई, तोरी, नैनुआ और झिंगुनी कहते हैं, English में इसे हम रिज गॉर्ड कहते हैं। और यह सब्जी जिसे हम घिउड़ा या तुरई कहते हैं, नैनुआ भी कहते हैं, English में इसे हम स्पंज गॉर्ड कहते हैं। लेकिन ये दोनों वेजिटेबल एक ही फैमिली के हैं, इसलिए हम ये नाम रिज गॉर्ड या स्पंज गॉर्ड दोनों के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं। इनके लिए दूसरा नाम भी होता है जिसे लूफा, ये लूफा बॉटनिकल नेम है, जिसमें हम रिज गॉर्ड को लूफा एकेट्यूंगला कहते हैं, जबकि स्पंज गॉर्ड को लूफा सिलेंड्रिया कहते हैं। यह सब्जी परवल है जिसका बॉटनिकल नेम ट्रिकोसेंथेसिस डिओइका है। इसे English में हम पॉइंटेड गोर्ड कहते हैं। यह सब्जी लौकी है जिसे English में बोटल गोर्ड कहते हैं, क्योंकि ये बोतल के साइज का होता है, इसकी वजह से। इस सब्जी को हम ड्रम स्टिक कहते हैं, जिसे सहजन हिंदी में हम कहते हैं। यह सब्जी चिंचिड़ा, जिसे English में हम स्नैक गोर्ड कहते हैं, यह सांप की तरह होता है। और यह सब्जी भतुआ या इसे पेठा भी कहते हैं, English में इसे ऐश गॉर्ड या विंटर मेलन भी कहा जाता है। यह सब्जी टिंडा है, जिसे English में Indian squash gourd, small gourd, round gourd, apple gourd, baby gourd कहा जाता है। यह गुल्लर है, इसकी सब्जी भी बनती है। इसे English में फीसस कहते हैं, जिसका बॉटनिकल नेम फीसस रिसमोरा है। यह कुनरी है, यह बिल्कुल परवल की तरह दिखता है। इसे English में आईवी गॉर्ड या टेंडली कहते हैं। यह बकला है या इसको बकला की फली भी कहते हैं। English में इसे हम फावा बीन्स या ब्रोड बीन्स कहते हैं। यह गांठ गोभी है, इसे English में कोलराबी कहते हैं। यह हरा सोया है, इसे English में फेनेल या डील कहा जाता है। यह बथुआ है, यह बस ऐसे ही खेतों के अंदर उगाता है। इसका इस्तेमाल साग की तरह किया जाता है। इसे English में विल्ड स्पिनिच या स्पिनिच कहते हैं। यह कंटोला है, जिसे English में स्पाइन गोल्ड कहा जाता है। यह अजवाइन है, जिसका इस्तेमाल सब्जी की तरह किया जाता है। इसे English में सेलरी कहते हैं। यह सिंघाड़ा है जो पानी के अंदर उगता है। इसे English में इंडियन वाटर चेस्टनट कहा जाता है। यह बांस की कॉम्पलें हैं जिनका इस्तेमाल सब्जी की तरह करते हैं। इसे English में बम्बू शूट या एस्पैरेगस कहते हैं। यह अरबी या अरुई इसे कहते हैं और English में इसे हम कोलोकेसिया रूट कहते हैं। ये कांदा या कचालू, इसे English में हम कोलोकेसिया या तारू रूट कहते हैं। यह रतालू है, इसे हिंदी में जीमी कंद भी कहते हैं और English में इसे हम एलिफेंट फुट येम कहते हैं। यह आमला है, इसे English में इंडियन गूसबेरी कहा जाता है। यह लंबी सेम है, इसे English में इंडियन लॉन्ग बीन्स कहा जाता है। यह गोभी की तरह दिख दिखने वाला सब्जी हिंदी में ब्रोकली और English में भी इसे ब्रोकली कहा जाता है। यह सब्जी सलाद की तरह इस्तेमाल होता है, इसे English में रेडिक्यो कहते हैं। इस बीन्स को हम English में हाइसिंथ बीन्स कहा कहते हैं। बस आज के लिए इतना ही। उम्मीद करता हूँ वीडियो अच्छी लगी होगी। Thanks for watching this video.